जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel मानस ज्योतिष ज्ञान में। हमारे singh rashi के प्रिय दर्शक, आपका स्वभाव वाकई मुझे बहुत पसंद आता है, क्योंकि आप लोगों की जो आप लोगों का जो मन है वो बड़ा निर्मल होता है। आप लोगों के अंदर अहंकार होता नहीं है। लोग कहीं ना कहीं आप लोगों का फायदा उठाते हैं, लोग कहीं ना कहीं आप लोगों को धोखा देते हैं, लेकिन एक singh rashi का जो जातक या जातिकाएं हैं उनके अंदर इस प्रकार का विचार होता है कि लोगों के लिए मदद करना, लोगों का कितना हमसे फायदा हो सके वो करना, किसी से भी फायदा लेना, मदद लेना या किसी के आगे गिड़गिड़ाना या किसी की चापलूसी करना, हमारे जो singh rashi की जातक जातिकाएं हैं उनके मन में इस प्रकार की भावना बिल्कुल नहीं होती है। और मुझे यही चीज आपकी सबसे सुंदर लगती है। खैर, चर्चा कर रहे हैं मार्च के माह को लेकर के कि किस प्रकार रहने वाला है मार्च का महीना, कैसे सुंदरता प्रदान की जाए इस महीने को। तो इस महीने में कुछ चीजें ऐसी घटित होने वाली हैं जो शायद आपको सुन करके पीड़ा हो सकती है, पीड़ा दे सकती हैं। आपकी राशि स्वामी सूर्य सप्तम भाव में गोचर करेंगे और सप्तम भाव में उनका गोचर होगा शुक्र के साथ, दोनों साथ साथ ही करीब करीब गोचर कर रहे हैं। अब राशि स्वामी का सप्तम भाव में जाकर के गोचर करना और खासकर सूर्य का गोचर करना, सप्तम भाव आपकी शनि की राशि है, तो ऐसी परिस्थिति में संबंध विच्छेद का योग दिखा रहा है, यानी वैवाहिक जीवन के अंदर समस्याओं का पूर्णतः जो संयोग है वो नजर आ रहा है। रिश्ता टूटने का बिना किसी बात के एक दूसरे के ईगो के कारण, यानी आपने कोई बात कही तो सामने वाले ने उसको दिल पर ले लिया, ईगो आ गया, या सामने आपने मजाक में भी कोई बात कही, यहां पर जो, क्योंकि शुक्र जो है वो कहीं ना कहीं मनोरंजन का कारक है, तो मनोरंजन के कारण भी दोनों के रिश्तों में खटास आने के या दोनों के रिश्तों में समस्याएं आने का संयोग दिख रहा है। तो ध्यान रखें कि जीवन साथी से भी जब बात कर रहे हैं तो दूसरे की भावनाओं का पूरा कद्र करते हुए, दूसरों की भावनाओं को पूरा ध्यान रखते हुए फिर ही आगे बढ़ें, ताकि संबंधों में किसी प्रकार से खटास, किसी प्रकार से दिक्कत ना आए। आपका कोई शब्द आपके अच्छे भले जीवन को दुख में डाल सकता है, दिक्कत दे सकता है। अच्छा, 16 तारीख के बाद अगर परिस्थिति देखी जाए तो भी कंडीशन बहुत अच्छी नहीं दिख रही है। अचानक बनते हुए कार्यों में अड़चने पैदा होंगी, भाग दौड़ बहुत ज़्यादा होगा, मानसिक अशांति बहुत ज़्यादा रहेगी, स्वास्थ्य भी ढीला रहेगा और कुछ लोग तंत्र क्रिया इत्यादि के माध्यम से आपके जीवन को नुकसान पहुंचाने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर भी हमें सावधान ही होने की आवश्यकता है, ध्यान ही रखने की आवश्यकता है, ताकि लोग हमें किसी प्रकार से नुकसान ना पहुंचाए पाएं। तो ये परिस्थिति है। क्या ऐसा करना चाहिए जिससे कि हमारा जो पूरा माह है वो लाभप्रद हो, बेहतरीन हो? देखिए, सबसे पहले तो कोशिश कीजिए 16 तारीख से पहले तक लाल वस्त्र का बिल्कुल प्रयोग मत कीजिए। 16 तारीख से पहले लाल वस्त्र का प्रयोग करना आपके लिए नुकसानदायक होगा। 16 तारीख के बाद लाल वस्त्र का प्रयोग जरूर कीजिए, किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए करेंगे तो आपके लिए फायदेमंद होगा।
तीसरी चीज ध्यान रखिए कि जो पिताजी हैं या पिता तुल्य जो भी व्यक्ति हैं, कभी उनका अपमान ना करें, हमेशा उनसे सम्मान से बात करें और हमेशा उनको प्रणाम करें। पांच लौंग लेकर के रविवार को, किसी भी रविवार को, चाहे वो पहले रविवार को ही करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, पांच लौंग लेकर के लाल कपड़े में बांध करके हनुमान जी के श्री चरणों में जाकर के अर्पण कर दें। ये उपाय आपकी परिस्थिति को एक नया मार्ग देने वाला होगा, एक नया रास्ता देने वाला होगा, जिससे कि जीवन में आप सुख शांति प्राप्त कर पाएंगे। लेकिन हाँ, ये दो चीज़ें मुझे जो खराब दिखी वो मैंने बताया, कुछ चीज़ें बहुत अच्छी भी हैं इस कुंडली में, इस राशि में, जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ। जैसा कि कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई भी मामला है तो ऐसी परिस्थिति में उस मामले में आपको सफलता प्राप्त होने वाली है, वो डिसीजन आपके हक में जरूर आएगा। विदेश यात्रा करना चाहते हैं, विदेश में रहते हैं और आप अपना आवास इत्यादि, घर इत्यादि वहां लेना चाहते हैं, तो ये परिस्थिति भी आपके लिए इस महीने में अनुकूल है। वहां पर घर लेने का संयोग आपके लिए बनेगा। विदेश यात्रा का भी जो संयोग है वो भी आपके लिए बनता हुआ दिख रहा है। तो सारी चीज़ें जो है वो मैंने प्रयास किया है कि वीडियो में अधिक से अधिक चीज़ें बताई जाएं, पर अगर कोई चीज़ नहीं समझ आई है तो भी निराश होने की आवश्यकता नहीं है। आप कॉल करके जुड़ के मानस ज्योतिष संस्थान से अपने विषय में पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अपना डिटेल हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। वेबसाइट पर भी विजिट करके आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पर आपके लिए अपलोड की जाती है। प्रतिदिन प्रत्येक नग किस प्रकार धारण किया जाए, क्या किया जाए, कौन सा यज्ञ किस प्रकार है, रुद्राक्ष, एक हमेशा एक इंफॉर्मेशन हर दिन वेबसाइट पर हम लोग अपलोड करते हैं, उस पर विजिट करके आप जान सकते हैं बहुत कुछ। चलिए आज बस इतना ही, फिर एक नए कार्यक्रम के आपके सामने हाजिर होऊंगा। जय श्री।